अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम अब्दुल रहमान है और आज की वीडियो में मैं जिस डिग्री को डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है Media Sciences Mass Communication. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस डिग्री का मेरिट कितना होता है और कौन-कौन से स्टूडेंट्स इस डिग्री के अंदर एडमिशन ले सकते हैं और किन स्टूडेंट्स को इस डिग्री में एडमिशन लेना चाहिए और किन स्टूडेंट को नहीं लेना चाहिए और कौन सी टॉप यूनिवर्सिटीज़ इस डिग्री को ऑफर कर रही हैं, इस डिग्री को करने के बाद आप किन फील्ड्स के अंदर जॉब कर सकते हैं और इस डिग्री की कोर्स आउटलाइन को भी हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। सो, अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर हमसे पूछ सकते हैं। So without wasting further time let's get started. सबसे पहले मैं आपको इस डिग्री का ओवरव्यू देता हूँ। ये चार साल की डिग्री होती है, BS Mass Communication या BS Journalism, BS Media Sciences. और वो तमाम स्टूडेंट जिन्होंने FSC की होती है, FSC pre medical, pre engineering, ICS, I com, FA, वो तमाम स्टूडेंट्स इस डिग्री के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। अगर हम इस डिग्री के मेरिट की बात करें तो इस डिग्री का मेरिट बहुत ज़्यादा नहीं होता एज़ कंपेयर टू इंजीनियरिंग और आईटी। अगर हम इस डिग्री की डिफ़िकल्टी लेवल की बात करें तो बहुत ज़्यादा मुश्किल डिग्री नहीं है ये। अब मैं आपको इस डिग्री का कोर्स आउटलाइन बताता हूँ कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स आप लोग आठ सेमेस्टर्स के अंदर पढ़ेंगे और ये कोर्स आउटलाइन तमाम यूनिवर्सिटीज़ को एच ई सी देता है, हायर एजुकेशन कमीशन। और ये जो कोर्स आउटलाइन आपकी स्क्रीन पे भी चल रही है ये मैंने वहीं से कॉपी की है। फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर अगर हम बात करते हैं तो इंट्रोडक्शन टू Mass Communication, उसके बाद फंक्शनल इंग्लिश और Islamic studies, computer skills for mass communication, psychology और पॉलिटिकल साइंस। अगर हम बात करें सेकंड सेमेस्टर की तो उसके अंदर स्टूडेंट्स को पढ़ना पड़ेगा mass media in Pakistan, news writing, writing and presentation skill, Pakistan studies, functional Urdu और सोशियोलॉजी। अच्छा, मैं आपको यहाँ पे एक बात बताता चलूँ कि जो सब्जेक्ट्स की सीक्वेंस है वो चेंज हो सकता है, लेकिन सब्जेक्ट्स यही होंगे और जो इलेक्टिव सब्जेक्ट्स हैं वो आप खुद से चूज़ कर सकते हैं आप लोगों ने कौन से पढ़ने हैं। और थर्ड सेमेस्टर में अगर बात करें तो broadcast journalism, editing news, copy editing, current affairs, communication skills और इकोनॉमिक्स। ऑप्शनल सब्जेक्ट्स में आप लोग खुद से चूज़ कर सकते हैं। और इसी तरह फोर्थ सेमेस्टर के अंदर reporting and editing, media ethics, introduction to film, theatre studies, optional subjects वो यूनिवर्सिटीज़ आपको लिस्ट प्रोवाइड करती है और उसमें से आप चूज़ कर सकते हैं। इसी तरह फिफ्थ सेमेस्टर है, उसके अंदर introduction to advertisement and PR, online journalism, communication theories, contemporary world media, optional foundation. अगर हम बात करें सिक्स सेमेस्टर की तो उसमें feature column and editorial writing आ जाती है और communication theories, foundation of behavioural research, media seminar, statistics और ऑप्शनल सब्जेक्ट वो आप खुद से चूज़ कर सकते हैं। और सेवन्थ में आप लोग पढ़ेंगे foundation of behaviour research, development communication, इंटर्नशिप उसके बाद आप लोगों ने करनी है, स्पेशलाइज्ड सीक्वेंस सब्जेक्ट वो आप लोग चूज़ करेंगे। इसी तरह एट्थ के अंदर international communication, final year project आप लोगों का होगा और ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं। तो ये वो सब्जेक्ट्स जो आप लोगों को पढ़ने पड़ेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं कि आप स्पेशलाइजेशन किन किन फील्ड्स के अंदर कर सकते हैं। उसमें print media, broadcast, radio, TV, film, theatre studies, advertisement and public relations, mass communication research. अब मैं आपको बताता हूँ इस डिग्री का स्कोप। इस डिग्री को करने के बाद दो तरह की मेजर फील्ड्स आ जाती हैं और वो है ऑन कैमरा और एक है ऑफ कैमरा। अगर हम बात करते हैं ऑन कैमरा की, तो ऑन कैमरा के अंदर हम देखते हैं कि न्यूज़ एंकर्स होते हैं, ठीक है, और इसके बाद न्यूज़ कास्टर्स होते हैं। अगर आप ऑन कैमरा अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो आपकी जो जनरल नॉलेज है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, और करंट अफेयर्स के अंदर आपको इंटरेस्ट होना चाहिए और कि इस मुल्क के अंदर क्या चल रहा है और दुनिया के अंदर क्या चल रहा है, ठीक है, और जनरल नॉलेज आपको बहुत अच्छा होना चाहिए, आपको हिस्ट्री का पता होना चाहिए। इसके बाद आपकी जो वर्बल एबिलिटी है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, स्पीच क्लैरिटी होनी चाहिए और एक फैक्टर गुड लुकिंग का भी आता है। तो ये वो चीज़ें हैं कि अगर आप ऑन कैमरा अपना कैरियर परसू करना चाहते हैं, जिसमें आप अगर न्यूज़ कास्टर बनना चाहते हैं या न्यूज़ एंकर बनना चाहते हैं, ये चीज़ें आपके अंदर होनी चाहिए। और अगर आप लोग ऑफ कैमरा अपने कैरियर को परसू करना चाहते हैं तो उसमें भी बहुत सी फील्ड्स आ जाती हैं। म्यूज़िक प्रोड्यूसर होता है, television floor manager, musician, television production coordinator. तो ये वो सारी फील्ड्स हैं जो कि आप ऑन ऑफ कैमरा की उसमें जा सकते हैं। अब मैं आपको सबसे इम्पॉर्टेंट बात बताता हूँ कि इस डिग्री के अंदर उन स्टूडेंट्स को एडमिशन लेना चाहिए जिनका इंटरेस्ट है, जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। आप लोगों ने ये काम नहीं करना कि किसी कज़न ने एडमिशन लिया है या किसी दोस्त ने लिया है तो उसकी देखा देखी एडमिशन ले लिया, या बहुत से स्टूडेंट्स इसलिए एडमिशन ले लेते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो mass communication या Media Studies का जो डिपार्टमेंट होता है वो थोड़ा सा मॉड स्कॉड उनका माहौल होता है और वो इसलिए उसके अंदर एडमिशन ले लेते हैं। तो अगर शुरू के अंदर ही आपकी ये नीयत है तो वो डिग्री आपको क्या फ़ायदा देगी। और कम अज़ कम आप लोगों को अपनी नीयत तो अच्छी रखनी चाहिए। और कोई भी आप लोग डिग्री कर रहे हैं या कोई भी किसी भी फील्ड के अंदर जा रहे हैं तो आप लोगों की नीयत ये होनी चाहिए कि हमने इसको करके इंसानियत की और इस्लाम की खिदमत करनी है, अपने इस सोसाइटी के अंदर अपनी वैल्यू ऐड करनी है। और जो सेकंड इम्पॉर्टेंट बात वो ये है कि अगर आप लोग चाहते हैं ना कि आप लोगों को ये डिग्री करने के फ़ौरन बाद जॉब मिल जाए, तो आप लोगों ने अपने फ़र्स्ट सेमेस्टर से ही कोर्स आउटलाइन से हट के अपनी स्किल्स के ऊपर फोकस करना है। और फॉर एग्जांपल अगर आप लोग चाहते हैं कि मैंने न्यूज़ एंकर बनना है तो आप लोग अपना यूट्यूब चैनल भी शुरू कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि आपके पास चार साल होंगे, उस चार साल के अंदर आपका चैनल कहाँ से कहाँ ग्रो कर जाएगा। जब आप इंडस्ट्री के अंदर जाएंगे तो आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर आपके बहुत कुछ ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और आपके पास जितनी भी समर ब्रेक्स, विंटर ब्रेक्स और मिड्स के बाद जो भी ब्रेक्स होंगी आपकी, उसके अंदर आपने कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रोजेक्ट करना है। अगर आप लोगों को कहीं पे फ्री इंटर्नशिप करनी पड़ती है, आप लोगों ने वो करनी है। जॉब्स उन्हीं लोगों को मिलती है जिनके पास स्किल्स होती है, जिनके पास टैलेंट होता है। बल्कि मैं आपको बहुत सी एग्जांपल्स दे सकता हूँ कि मीडिया इंडस्ट्री के अंदर जिनके पास डिग्री भी नहीं है लेकिन वो एंकर हैं, और उसमें सबसे बड़ी एग्जांपल हम जो है हमारे सामने वो शाहज़ेब खानज़ादा है। और इसके बाद मैं सेकंड एग्जांपल आपको देता हूँ, वो है बैरिस्टर एहतशाम समा न्यूज़ के ऊपर प्रोग्राम करते हैं। तो उनकी लॉ की फील्ड है और जो शाहज़ेब खानज़ादा है उनकी कॉमर्स की फील्ड है, I think so. तो आप लोगों ने हमेशा अपनी स्किल्स के ऊपर फोकस करना है। जिनके पास स्किल्स होती है उनको फ़ौरन से जॉब मिल जाती है और वो ख़ुद से बहुत सा काम कर सकते हैं। अभी तो मैंने आपको बताया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के बारे में। इस डिग्री को करने के बाद आप लोग सोशल मीडिया इंडस्ट्री के अंदर भी काम कर सकते हैं, जैसे जिसकी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे उर्दू पॉइंट है, Pakistan की टॉप टेन वेबसाइट्स में से एक आती है। और इसके अलावा भी और बहुत सी वेबसाइट्स हैं जैसे जावेद चौधरी डॉट कॉम है। तो ये बहुत बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं और आप जैसे यासिर शामी की एग्जांपल ले सकते हैं। आप वेबसाइट्स के लिए रिपोर्टिंग का काम कर सकते हैं, उनके लिए डिफरेंट वीडियोस बना सकते हैं, डिफरेंट लोगों का इंटरव्यूज़ कर सकते हैं और वेबसाइट्स के लिए आर्टिकल लिख सकते हैं। आप लोग as a graphic designer job कर सकते हैं, वीडियो एडिटर जॉब कर सकते हैं, वेब कंटेंट मैनेजर जॉब कर सकते हैं, सोशल मीडिया मैनेजर जॉब कर सकते हैं। तो ये वो सारी फील्ड्स हैं, media planner, digital marketing specialist, इन सारी फील्ड्स के अंदर आप लोग जॉब कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ टॉप यूनिवर्सिटीज़ कौन सी हैं जो इस डिग्री को ऑफ़र कर रही हैं। उनमें University of Punjab Lahore, Islamic University Islamabad, G C University, University of Peshawar, Abdul Wali Khan, University of Swat, University of Malakand, Kohat University of Science and Technology, National University of Science and Technology, Riphah University, Shaheed Zulfikar Ali Bhutto University, SZABIST और NUML University Islamabad, University of Karachi, Karachi Institute of Science and Technology, Indus Valley University. ये वो सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि डिग्री को ऑफ़र कर रही हैं। अब मैं आपको बताता हूँ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ जिनकी फ़ीस कम होती है, उनमें सबसे पहले आती है Federal Urdu University, Allama Iqbal Open University, Virtual University. ये वो सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनकी फ़ीसेस लो हैं। अगर आप लोगों का कैरियर काउंसलिंग से रिलेटेड किसी भी किस्म का कोई क्वेश्चन है तो आप लोग हमसे कमेंट बॉक्स के अंदर पूछ सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको दोनों जहानों की कामयाबियों से अता करे। इसी दुआ के साथ अल्लाह हाफिज़।